हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका। आज हम आपको कराने वाले हैं अभ्यास प्रश्न 17.2। तो देखिए, सबसे पहले हमारे कौन से क्वेश्चन हैं, MCQ टाइप क्वेश्चन है, यानी कि बहुविकल्पीय प्रश्न। कितने दिए गए हैं, एक से लेकर के छः तक। तो आज हम आपको क्या करते हैं, बहुविकल्पीय प्रश्न पहले करा देते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन देखिए क्या दिया गया है कि एक अर्धगोले की त्रिज्या चार सेंटीमीटर है, उसका वक्र पृष्ठ होगा। देखिए क्वेश्चन करने से पहले क्या होता है, यदि आपको फार्मूले अच्छे तरीके से आते हैं तो आप क्वेश्चन को भी क्या करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से कर पाते हैं। देखिए हम आपको ज़्यादा नहीं, केवल दो फार्मूले, क्या करना है आपको, सिर्फ दो फार्मूले, एक और दो फार्मूले याद कर लेना है ताकि आपके ये क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से हो जाएँ। देखिए गोले का आयतन क्या होता है, four upon three pi r cube, यानी चार बटे तीन में पाई आर क्यूब। इस बार देखिए त्रिज्या हमारी क्या है, क्यूब में है। अभी तक क्या बात चल रही थी हमारी, कोन की बात चल रही थी, यानी कि शंकु की बात चल रही थी, उसमें क्या था, रेडियस स्क्वायर में था और उसमें क्या थी, हाइट भी थी, ठीक है। और इसका वक्र पृष्ठ क्या होता है गोले का, देखिए फोर पाई आर स्क्वायर. यदि आप इन दोनों को लर्न कर लेते हैं तो ये दोनों ऑटोमेटिक लर्न हो जाएंगे। देखिए इसमें क्या बात हो रही, अर्ध गोले की, यानी कि आधा गोला। देखिए जैसे आप इसमें से फोर बाई थ्री में टू का डिवाइड करेंगे तो क्या जाएगा, इसमें गुणे में जाएगा, या तो इसमें क्या हो जाएगा चार बटे में छः, और दो से इसको काट देंगे, टू अपान में क्या आ जाएगा, थ्री आ जाएगा। क्या हो जाएगा, अर्ध गोले का मतलब क्या है, जैसे हमारा पूरा गोला है इसको आधा कर दिया, यानी दो पार्ट में बढ़ जाएगा, एक बटे दो में। तो देखिए टू अपान में थ्री पाई आर स्क्वायर, और वक्र पृष्ठ भी क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, इसका आधा ही होता है एकदम सेम सेम, ठीक है। तो क्या करना है आपको, दो फार्मूले अच्छे से लर्न कर लेना है, तो उसके बाद ही आपको क्वेश्चन करना है। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक अर्धगोले की त्रिज्या कितनी है, चार सेंटीमीटर। तो देखिए हमारा अर्धगोले की त्रिज्या कितनी दी गई है, चार सेंटीमीटर, यानी कि रेडियस बराबर कितना है हमारा, फोर सेंटीमीटर दिया गया है, ठीक है। और इसका वक्र पृष्ठ बताना है। देखिए वक्र पृष्ठ का हमारा फार्मूला क्या होता है, टू पाई आर स्क्वायर, ये फार्मूला है हमारा, तो रख दीजिए इसी में टू पाई का, देखिए पाई आंसर है तो पाई में रहने दीजिए इसको, पाई का मान नहीं रखना है। आर कितना है हमारा, फोर का स्क्वायर कर दीजिए। तो जैसे आप करेंगे कितना, तो टू इंटू में पाई चार चौको सोलह, तो फाइनली कितना आ जाएगा हमारा, थर्टी टू पाई आ जाएगा। वो भी किस में आएगा हमारा, देखिए सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर इसकी यूनिट लगा दीजिए, यही क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर। देखिए किससे मैच कर रहा है, आंसर नंबर सी से। इस प्रकार आपको क्वेश्चन को करना है। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है, एक गोले का आयतन। देखिए इस इसमें क्या था, अर्ध गोला, इसमें क्या है, गोले का आयतन। गोले का आयतन हमारा कितना दिया गया है, अड़तीस आठ सौ आठ दिया गया है। क्या, गोले का आयतन, गोले का आयतन है हमारा।
ठीक है, तो इसके बराबर क्या होता है, गोले के आयतन बराबर, देखिए यही फार्मूला आपको यूज करना है, क्या होता है फोर अपान में थ्री पाई आर क्यूब, तो रख दीजिए four upon three pi r cube, यानी कि आपके आयतन इसमें दे दिया गया है और पूछा क्या गया है, इसका वक्र पृष्ठ पूछा गया है। तो वक्र पृष्ठ क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये वक्र पृष्ठ होता है। तो इसके लिए आप क्या चाहिए, फोर पता है आपको, आर भी पता है, यानी पाई पता है आपको, आर क्या नहीं, आर नहीं पता है, तो आर कहाँ से निकालेंगे, आप इससे निकालेंगे। देखिए कैसे, कितना दिया है, four by three pi r cube के बराबर कितना दिया है, अड़तीस आठ सौ आठ दिया गया है। यदि आप चाहें तो देखिए केवल आर क्यूब रख के इधर सारी वैल्यू फेंक दीजिए। कैसे फेंकना है देखिए, पाई का मान भी इधर ले जाइए तो क्या चलेगा, बटे में जाएगा। तो देखिए कैसे लिखेंगे, या तो धीरे धीरे इसको काट लीजिए तो और छोटा हो जाएगा। फोर अपान में थ्री पाई का मान कितना है, बाईस बटे में सात, और आर क्यूब ऐसे रहने दीजिए, ठीक है। और इधर क्या हो जाएगा हमारा अड़तीस आठ सौ आठ। अब देखिए जो कट रहा है उसको पहले काट दीजिए, चार से इसको काट सकते हैं हम, कैसे कटेगा, चार नहीं छत्तीस, यहाँ जाएगा तीन यानी कि दो, चार सत्ते अट्ठाईस, जीरो जीरो चार दूना आठ, सत्तानवे दो आया। अभी आप देखिए यहाँ काटेंगे तो ज़्यादा गंदगी नहीं फैलाना आपको, तो बाईस बटे में कितना हो जाएगा, तीन गुणे में सात रहने दीजिए और आर क्यूब रहने दीजिए, बराबर कितना हमारा सत्तानवे जीरो दो। अब देखिए ग्यारह से और इसको काट दीजिए, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, यहाँ कितना बचेगा हमारा आठ बचेगा, आठ या शायद नौ बचेगा, तो यहाँ हमारा नौ, ग्यारह अट्ठे अट्ठासी और ग्यारह दुनाई बाईस आ जाएगा। यहाँ कितना बचेगा, दो बचेगा, तो फिर हमारा कितना टू अपान में थ्री इंटू में सेवन आर क्यूब बराबर कितना आ जाएगा एट एट टू। देखिए टू से इसको काट दीजिए तो चक्को आठ दो चक्को आठ दो एक कम दो, तो फाइनली कितना आ जाएगा हमारा आर क्यूब बराबर कितना आ जाएगा फोर फोर वन इंटू में ये भी क्या आ जाएगा, इधर इंटू में जाएगा थ्री इंटू में सेवन। अब देखिए आर क्यूब बराबर चार सौ इकतालीस गुणे में तीन गुणे में सात, तो क्या करना है आपको, इसके भी क्या फैक्टर निकाल लेना है। जैसे आप इसके फैक्टर निकालेंगे तो कैसे निकल के आएंगे, देखिए चार सौ इकतालीस के फैक्टर, क्योंकि आपको देखिए सिर्फ आर चाहिए, आर क्यूब तो चाहिए नहीं, तो क्या करना है आपको इसको इधर क्यूब रूट लगाना होगा। देखिए तो पहले आप तीन से काट दीजिए, जैसे आप इसको तीन से काटेंगे, तीन एक नाम तीन, तीन चौको बारह यानी कि यहाँ फोर और तीन सत्त इक्कीस, फिर तीन से काट दीजिए, कट रहा है कि नहीं, तीन चौक बारह तीन सत्ताईस यानी कि सेवन अपान में सेवन, ये आ जाएगा हमारा। तो फाइनली आर क्यूब बराबर हमारा कितना आ गया, थ्री इंटू में थ्री इंटू में एक ही थ्री है हमारा, थ्री हो जाएगा, और सेवन इंटू में सेवन इंटू में सेवन। यदि आप इसका देखें पेयर बनेगा हमारा, एक इसका पेयर बन जाएगा और इसका एक पेयर बन जाएगा और इसका एक पेयर बन जाएगा, तो आर क्यूब बराबर हमारा कितना हो जाएगा, थ्री इंटू में सेवन की पावर हम क्या लिख सकते हैं, थ्री लिख सकते हैं। कैसे, देखिए एक पावर हमारी इसकी हो जाएगी, एक ये हो जाएगा और एक दो, यानी कि तीन इसमें सेट बनेंगे। तो हम क्या करते हैं, तीन की पावर सीधा सीधा लगा देते हैं, तो क्यूब से क्यूब हम काट देंगे, तो आर बराबर कितना आ जाएगा सत्तर इक्कीस।
एक तरीका तो ये हो गया, या तो आप डायरेक्ट लगाइए आर क्यूब बराबर, यहाँ आप क्यूब रूट लगा दीजिए ऐसे करके, और यहाँ देखिए पेयर बना लीजिए। इस बार देखिए स्क्वायर में क्या होता है हमारा, दो का पेयर बनता है, और क्यूब में क्या करना है आपको, तीन का पेयर बनाना है। तो देखिए तीन गुणे में सात एक इसका पेयर बन गया, फिर तीन गुणे में सात इसका हमारा पेयर बन जाएगा, और तीन गुणे में सात, एक दो तीन, यानी कि तीन में से आपको लेना होगा एक, तो आर बराबर फाइनली कितना आ जाएगा, तीन गुणे में सात बराबर इक्कीस। तो आपको आर की वैल्यू यहाँ से पता हो जाएगी ट्वेंटी वन, बस आपको इसमें रख देना है आर की वैल्यू। वक्र पृष्ठ बराबर यानी कि वक्र पृष्ठ बराबर हमारा कितना हो जाएगा, फोर पाई आर स्क्वायर होगा। तो क्या करना है, बस इसी में आपको वैल्यू रख देना है फार्मूले में। तो चार गुणे में पाई आर हमारा कितना है, ट्वेंटी वन का स्क्वायर होगा, होगा कि नहीं होगा स्क्वायर। तो चार गुणे में पाई, देखिए पाई में हमारा आंसर आ रहा होगा शायद नहीं आ रहा है, तो क्या करना है, बाईस बटे में सात और इक्कीस इंटू में इक्कीस होगा। ठीक है, अब देखिए एक साथ इसको काट दीजिए, सत्तर इक्कीस, और जब फाइनली आप इसका मल्टीप्लाई कराएंगे, देखिए दो चक्को आठ, दो चक्को आठ गुणे में इक्कीस तीन तिरसठ, और जैसे इसका आप मल्टीप्लाई कराएंगे, देखिए एक एक कर लीजिए, या तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं, डायरेक्ट तो आपको टेबल आता नहीं है। आठ तीन चौबीस, आठ तीन चौबीस, पच्चीस छब्बीस हो जाएगा, और यहाँ कितना आ जाएगा, आठ छंग अड़तालीस की आठ और आठ छंग अड़तालीस चार बावन हो जाएगा। फाइनली कितना आ जाएगा, चार आठ चार बारह, दो दो चार एक पाँच, और यहाँ भी पाँच आएगा, तो यानी पचपन चवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर आ जाएगा आपका आंसर। और देखिए किससे मैच कर रहा है हमारा, टू का सी, पचपन चवालीस से मैच कर रहा है, आपका आंसर नंबर सी हो जाएगा करेक्ट ऑप्शन। उसके बाद आ जाइए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में, फोर्टीन सेंटीमीटर व्यास वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठ बताइए। तो देखिए संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है हमारा, संपूर्ण पृष्ठ का सबसे पहले आपको फार्मूला पता होना चाहिए। तो संपूर्ण पृष्ठ बराबर हमारा क्या होता है, वक्र पृष्ठ प्लस में गोले का आयतन। देखिए वक्र पृष्ठ हमारा कितना होता है, pi two pi r square अर्ध गोले का, और पाई आर स्क्वायर ही होता है हमारा सर्कल का फार्मूला। तो जैसे आप इन दोनों का यानी कि वृत्ताकार इन दोनों को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर, यही आपकी बुक में भी लिखा होगा फार्मूला। ठीक है, तो इसी में देखिए क्या है, थ्री और पाई और आर का आपको कितना दिया गया है, यानी कि व्यास दिया गया है चौदह सेंटीमीटर, तो व्यास बराबर हमारा चौदह सेंटीमीटर, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, चौदह बटे में दो, रेडियस आप व्यास का आधा ही तो होता है, तो कितना निकल के आएगा, सेवन सेंटीमीटर होगा। बस आपको क्या करना है, इसी फार्मूले में रख देना है। थ्री इंटू में पाई आर हमारा कितना है, सेवन का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ, तो सत सते उनचास गुणे में थ्री पाई, जैसे आप करेंगे तो कितना जाएगा, एक सौ सैंतालीस पाई आ जाएगा। ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, थ्री का सी हो जाएगा। अब आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर फोर में।
देखिए टेन सेंटीमीटर यानी कि दस सेंटीमीटर त्रिज्या के गोले को पिघलाकर, देखिए मान के चलिए आप हमारा एक ये कोई गोला है, कितना है, दस सेंटीमीटर का है ये, ठीक है। इसको पिघलाकर कितनी गेंदें बनाई जाती हैं, आठ गेंदें बनाई जा रही हैं। कितनी गेंदें, आठ ठोस गेंदें बनाई जाती हैं। तो प्रत्येक गेंद का वक्र पृष्ठ बताइए। देखिए आपको इसका रेडियस तो पता है, ठीक है, कैसे पता है, क्योंकि दिया गया है। तो इसका जैसे आप आयतन निकालेंगे, यानी कि गोले का आयतन बराबर क्या होगा हमारा, गोले का आयतन बराबर क्या हो जाएगा हमारा, फोर अपान में थ्री पाई आर क्यूब होगा, ठीक है। तो आपके क्या बताना है, प्रत्येक गेंद का वक्र पृष्ठ बताना है। देखिए वक्र पृष्ठ बराबर क्या होगा, वक्र पृष्ठ बराबर क्या होगा, फोर पाई आर क्यूब, ठीक है। पर आपको देखिए इसका आयतन का तो रेडियस पता है, यानी कि आर पता है, पर आपको वक्र पृष्ठ का आर नहीं पता है। तो कैसे निकालेंगे, आपको इसी फार्मूले से आपको इसका भी आयतन निकालना होगा। देखिए फोर अपान में थ्री पाई आर क्यूब बराबर कितना हो जाएगा हमारा, एट, कितनी गेंदें बनाई जा रही हैं, आठ गेंदें बनाई जा रही हैं, इसी से आठ गेंदें बनाई जा रही हैं ना, तो हमारा आठ फोर अपान में थ्री पाई आर क्यूब हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए four pi one three four upon pi three से हमारा ये कैंसिल हो जाएगा। इधर कितना बचा, आर क्यूब, और आर की वैल्यू हमारी कितनी गई है, टेन सेंटीमीटर दी गई है। तो यहाँ रख दीजिए टेन का क्यूब बराबर कितना हो जाएगा, एट इंटू में आर का क्यूब होगा, होगा कि नहीं होगा। अब देखिए जैसे ये टेन इसके नीचे जाएगा तो कितना हो जाएगा हमारा, यहाँ देखिए आर क्यूब बराबर, देखिए हमारा आर क्यूब है, ये इसके नीचे जाएगा बटे में जाएगा कि नहीं जाएगा, तो टेन क्यूब अपान में कितना हो जाएगा, एट हो जाएगा। और आप एट को क्या लिख सकते हैं, टेन क्यूब अपान में कितने एट, एट को क्या लिख सकते हैं, टू का क्यूब लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते। और इसको क्या लिख सकते हैं, टेन का क्यूब तो हमारा है ही है, ये दो दूनी चार, देखिए इसको एट को कैसे लिख सकते हैं, दो गुणे में दो गुणे में दो, यानी कि दो, दो की पावर कितनी हो जाएगी हमारी, थ्री हो जाएगी, एक दो तीन, ऐसे हमने लगा दिया। तो फाइनली हमारा कितना हो जाएगा, आर क्यूब बराबर टेन अपान में थ्री, सॉरी टेन अपान में टू की पावर थ्री हो जाएगी, होगी कि नहीं होगी टेन की पावर थ्री। देखिए क्या करना है आपको, थ्री से थ्री पावर हमारी कट जाएगी, तो आर बराबर कितना आ जाएगा, टेन अपान में टू आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा टेन अपान में टू। तो फाइनली जैसे आप टेन को काटेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव, तो आर बराबर कितना आ जाएगा फाइव सेंटीमीटर। अब इससे आप वक्र पृष्ठ निकाल सकते हैं बहुत आसान तरीके से। देखिए जैसे आप इससे वक्र पृष्ठ निकालेंगे तो रेडियस आपकी कितनी है, फाइव सेंटीमीटर, तो वक्र पृष्ठ बराबर कितना होता है फोर पाई आर क्यूब. तो यहाँ लिखेंगे फोर पाई आर क्यूब बराबर कितना है हमारा फोर इंटू में, देखिए पाई में तो आंसर नहीं आ रहा है हमारा, आ रहा है तो पाई को पाई रहने देना है, और आर हमारा कितना है फाइव का क्यूब स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए क्या करेंगे फोर इंटू में, सॉरी यहाँ स्क्वायर होता है हमारा, यहाँ थोड़ा सा रॉन्ग हो गया था, फोर पाई और फाइव का स्क्वायर कर दीजिए तो कितना हो जाएगा, फोर इंटू में पाई और फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव, यानी कि पच्चीस, पच्चीस चको सौ, तो हंड्रेड पाई आ जाएगा आपका आंसर सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो फाइनली यह हो जाएगा आपका आंसर। देखिए किससे मैच कर रहा है हमारा, फोर्थ का डी ऑप्शन मैच कर रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा हंड्रेड पाई सेंटीमीटर स्क्वायर। अब आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर फाइव में। देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दिया गया है, दो गोलों की त्रिज्याएं का अनुपात दिया गया है फाइव रेशियो में फोर। तो मान लेते हैं हमारा दो गोला के एक रेडियस हमारी आर वन है और दूसरी रेडियस कितनी है, are to है, यानी कि आर वन रेशियो में are to बराबर कितना दिया गया है, फाइव रेशियो में फोर दिया गया है, इतना दिया गया है। तो उनके संपूर्ण पृष्ठ के अनुपात बताइए। तो संपूर्ण संपूर्ण पृष्ठ क्या होता है हमारा, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, ये होता है हमारा संपूर्ण पृष्ठ होता है ना। तो इसमें क्या करना है आपको, देखिए आर वन अपान में are to बराबर कितना है, फाइव अपान में फोर है, ठीक है। तो इसी प्रकार इसमें भी रख देना है आपको फोर पाई आर वन के स्क्वायर अपान में फोर पाई are to का स्क्वायर, ये किसके बराबर होता है हमारा, संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ होता है, ठीक है। तो फाइनली कितना हो जाएगा, देखिए फोर पाई से फोर पाई हमारा कैंसिल हो जाएगा और आर वन या तो यहाँ आप अपना कैंसिल कर लिए, पहले तो वैल्यू रख दीजिए, तो आप कैंसिल भी कर सकते हैं। तो आर वन का स्क्वायर अपान में are to का स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, आर वन हमारा कितना है, फाइव है, तो फाइव का स्क्वायर कर दीजिए अपान में कितना है, फोर का स्क्वायर कर दीजिए, तो कितना आ जाएगा हमारा, फाइव का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस, नीचे कितना आ जाएगा सोलह, तो इसको हम रेशियो में लिख सकते हैं पच्चीस रेशियो में सोलह बटे में होता है, आप इसको रेशियो में कर सकते हैं। तो देखिए किससे मैच कर रहा है हमारा, फाइव का सी ऑप्शन मैच कर रहा है, ये क्या हो जाएगा आपका फाइनल आंसर हो जाएगा, पच्चीस रेशियो में सोलह हो जाएगा अनुपात। दो गोलों, देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स, दो गोलों के आयतनों का अनुपात दिया गया है, इतना वन रेशियो में ट्वेंटी सेवन है, तो उनकी त्रिज्याओं का अनुपात बताना है। तो देखिए आयतन, गोले का आयतन बराबर क्या होता है, गोले का आयतन बराबर हमारा कितना होता है, फोर अपान में थ्री पाई आर क्यूब होता है, है कि नहीं। तो इसमें देखिए अनुपात, आयतनों का अनुपात दिया गया है, तो हम क्या करते हैं, पहले मान लेते हैं फोर अपान में थ्री पाई आर, इसको हम वन मानकर क्यूब लगा देते हैं और नीचे क्या हो जाएगा हमारा अनुपात, इसका अनुपात कितना है, वन है, रेशियो में ट्वेंटी सेवन। तो हम पहले इसको मान लेते हैं आर वन और दूसरे वाले मान लेते हैं are to, ठीक है। इसका रेडियस ही तो बताना है, देखिए त्रिज्या, तो हम त्रिज्या मान लेते हैं और एरिया को मान के चलते हैं वन और इसको मान लेते हैं फोर अपान में थ्री पाई are to का क्यूब बराबर कितने हो जाएगा, वन अपान में ट्वेंटी सेवन। जिस तरह हमने इसको किया था उसी प्रकार इसको भी आप बटे में लिख सकते हैं, वन अपान में ट्वेंटी सेवन लिख सकते हैं रेशियो को, ठीक है।
देखिए four upon three, four upon three से कट जाएगा, पाई से पाई हमारा कट जाएगा, तो आर वन क्यूब अपान में आर टू का क्यूब बराबर कितना है, वन अपान में ट्वेंटी सेवन। रेशियो से हमने क्या कर लिया, अपान में कर लिया है। अब देखिए क्यूब इधर है, क्यूब इधर है, तो आपको इसको भी क्यूब बनाना होगा, तो कैसे बना सकते हैं, वन अपान में थ्री का क्यूब हो सकता है कि नहीं हो सकता है, तीन त्रिको नौ त्रिको सत्ताईस। देखिए तीन गुणे में तीन गुणे में तीन, एक दो तीन की पावर क्या हो जाएगी, तीन। ठीक है, अब देखिए ये क्या हो जाएगा, आर वन अपान में आर टू का क्यूब है, ये क्यूब है, इसका भी क्यूब है, वन का क्यूब हो जाएगा ये, और अब नीचे थ्री का क्यूब हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। वन का क्यूब कितना होता है, वन होता है, और थ्री का क्यूब कितना होता है, ट्वेंटी सेवन हमने रख लिया है। तो क्यूब से क्यूब काट दीजिए, तो आर वन अपान में आर टू कितना हो जाएगा, आर वन अपान में आर टू कितना हो जाएगा, वन अपान में थ्री आ जाएगा। तो रेशियो हमारा कितना निकल के आएगा, वन रेशियो में थ्री निकल के आएगा आपका आंसर। ये देखिए अब बटे से हमने रेशियो बना लिया फिर से वैसे ही, तो आपका देखिए आंसर किससे मैच कर रहा है, सिक्स का ए से। तो देखिए हमने क्या किया है, आपके बहुविकल्पीय प्रश्न सारे करा दिए हैं। तो अब हमको आपको अगले वीडियो में कराने वाले हैं very short type answer question. तो बने रहिएगा चैनल पर, और चैनल पर यदि नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करते जाइएगा यदि वीडियो भी कुछ भी अच्छी लगी हो तो। Thanks for watching.